हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. दोस्तों आज है ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर और बात करेंगे आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। अनडाउटेडली एक्शन अब मेन बोर्ड आईपीओ में बहुत बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि दो नए और दो बड़े आईपीओ की अनाउंसमेंट हो गई है। इसका नाम है Cello World और Mama earth. डेफिनेटली दोस्तों ये दो नए मेन बोर्ड आईपीओ जल्द ओपन हो सकते हैं। इनके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको डेफिनेटली मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। एक की तो डेट्स भी निकल कर आ चुकी है, बेसिकली दोनों की डेट्स निकल कर आ चुकी है, बट ऑफिशियल कंफर्मेशन का मैं वेट कर रहा था। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि इन दोनों आईपीओ के बारे में बात करेंगे। Blue jet health care IPO इस हफ्ते से ओपन होने वाला है और ये जो है वो भी आपको अक्टूबर के मंथ में ही ओपन होते हुए देखने को मिलेंगे। तो अपने आप में एक्शन काफ़ी ज़्यादा है। एक बात जो सबसे ज़रूरी है दोस्तों वो है gmp. क्या gmp में भारी गिरावट देखने को मिल रही है? क्योंकि जिस तरीके से आज बाजार गिरता हुआ देखने को मिल रहा है, क्या इसका असर ग्रे मार्केट पर पड़ा है? और कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताऊंगा, because याद रखिए इस बाज़ार के अंदर पैसा बनाना तो ज़रूरी है ही है, लेकिन बचाना भी और ज़रूरी है। तो उस बात का खास तौर पर ध्यान रखिए। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, because S M Es के ऊपर हम कुछ इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं जिससे आप लोग सब, उससे मैं बेसिकली ये कहूँगा कि बच के रहें। ऐसा क्यों, वीडियो के अंदर आपको आगे पता चलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं अपकमिंग मेन बोर्ड आईपीओ जो है blue jet health care. So blue jet health care IPO open होने वाला है 25 तारीख से, यानी बेसिकली कल तो आपको सबको पता ही होगा कि बाजार का हॉलीडे है, इसलिए कल ये आईपीओ ओपन नहीं हो सकता है। लेकिन आज दोस्तों इस आईपीओ की एंकर बुक निकल कर आएगी। आज इसके अंदर एंकर इन्वेस्टर्स का नाम निकल कर आएगा, कौन कौन से एंकर इन्वेस्टर्स ने इस आईपीओ के अंदर पैसा डाला है उनका नाम निकल कर आएगा। तो आज ब्लू जेट हेल्थ केयर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है। बाकी दोस्तों ये जो आईपीओ है वो ओपन होगा ट्वेंटी फिफ्थ से ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर के बीच में। 329 से 346 रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। 43 शेयर आपको मिल रहे हैं एक लॉट के अंदर। 840.27 करोड़ का ये इशू है और ये जो आईपीओ है ये पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। इसकी लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होगी। जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि दोस्तों इसका जो डिटेल वीडियो है वो चैनल पर कल यानी टुमारो आउट होगा। टुमारो इसका मतलब डेट कौन सी है, डेट है ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर, जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर कंपनी के बारे में इन डिटेल कि कंपनी की पॉजिटिव्स क्या है, नेगेटिव्स क्या है और इस बाज़ार के अंदर डेफिनेटली इंपॉर्टेंट क्या है, पैसा बनाना लेकिन पैसा बचाना भी, तो वो बात ज़रूरी है। एक और दोस्तों बड़ा मेन बोर्ड आईपीओ और एक बड़ी कंपनी है, undoubtedly one of the India's मतलब जानी मानी कंपनी में से एक कह सकता हूँ कि ये one of the renowned companies में से एक है। So Cello World Limited IPO आपको ओपन होता हुआ नजर आ सकता है 30 अक्टूबर से 1 नवंबर के बीच में। ये uh, निकल कर आ रही है इन्फॉर्मेशन। बेसिकली कंपनी ने दोस्तों ट्वेंटी फर्स्ट को आर एच पी फाइल किया था और उसके हिसाब से ये ट्वेंटी फर्स्ट के बाद थर्टी अक्टूबर से दोस्तों ये जो इशू है वो बेसिकली ओपन हो सकता है। अभी तक सेबी से एग्जैक्ट अप्रूवल मिला है कि नहीं मिला है उसकी इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं है, बट बेसिकली माना जा रहा है कि तीस अक्टूबर से एक नवंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन होगा। उन्नीस सौ करोड़ का दोस्तों ये इशू होने वाला है और ये जो इशू है वो पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल रहेगा। मतलब इसके अंदर कोई भी फ्रेश इशू नहीं है, ये पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल होने वाला है और B S C N S C दोनों पर लिस्ट होगा। इंपॉर्टेंट यही कि पाँच रुपये की इसकी फेस वैल्यू है। ये देखना कि प्राइस बैंड कितना निकल कर आता है, कितने का ये कंपनी प्राइस बैंड अनाउंस करती है, वो मेजरली अनाउंसमेंट जल्दी निकल कर आ जाएगा। बट तीस अक्टूबर से एक नवंबर के बीच में ये इशू ओपन हो सकता है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन मेरे पास निकल कर आ रही है। बाकी इसके अंदर जो रिजर्वेशन है वो फिफ्टी परसेंट क्यू आई बीज़ के लिए, थर्टी फाइव परसेंट रिटेलर्स के लिए और फिफ्टीन परसेंट एच एन आईज़ के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। बाकी हाँ, जो लोग नहीं जानते Cello World को, वो बेसिकली ये समझ लीजिए कंपनी का कारोबार है स्टेशनरी प्रोडक्ट्स का। कंपनी स्टेशनरी प्रोडक्ट्स बेचती है और अपने आप में काफ़ी, मैं जैसे मैंने कहा कि रिनोड कंपनीज में से एक आ, जानी मानी कंपनी है ये Cello World, एंड डेफिनेटली इसका इशू भी ओपन होने वाला है और ऐसा माना जा रहा है कि बहुत अच्छा इशू होने वाला है Cello World का। अगला इशू दोस्तों होने वाला है जो ओपन होगा इस आ, इसी महीने मोस्ट लाइकली, वो है Mama अर्थ का। और Mama अर्थ का बेसिकली जो पेरेंट कंपनी है वो है Honasa consumer. So Honasa consumer basically Mama Earth ही है। कोई आ, लोग चिंता मत करिए कि ये होनासा कंज्यूमर और Mama अर्थ कौन है, होनासा, होनासा कंज्यूमर ही Mama अर्थ है बेसिकली, आप ये समझ समझ आइए। माना ही जा रहा है कि दोस्तों ये आईपीओ जो है वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से ओपन होगा, इस तरीके की इन्फॉर्मेशन आ रही है। अब कंपनी बेसिकली आज आरएचपी फाइल कर सकती है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन मेरे पास निकल कर आ रही है। इसका मतलब ये है कि दोस्तों होनासा कंज्यूमर या फिर Mama अर्थ कह लीजिए, ये प्री दिवाली आईपीओ अपना लेकर आने वाले हैं और ये अपना आप में हाइप वाली कंपनी ज़रूर होगी, बट हाइप से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पैसा बना पाएगी नहीं बना पाएगी। Because Mama अर्थ को लेकर, वैल्यूएशन को लेकर इतने ज़्यादा वीडियोस ओवरऑल आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे। अनडाउटेडली इनके वैल्यूएशंस की जिस तरीके से काफ़ी वीडियोस में धज्जियाँ उड़ाई गई है। अब यही देखना है कि कौन से वैल्यूएशंस पे अपना आईपीओ लेकर आते हैं, because काफ़ी दिलचस्प होगा देखना। बेसिकली 2000 करोड़ से नीचे नीचे का ये आईपीओ रहने वाला है, जिसमें से 400 करोड़ का फ्रेश इशू रहेगा और बाकी का ऑफर फॉर सेल रहेगा। ये बी एस सी दोनों, दोनों पर लिस्ट होगा। लेकिन एक बात खास है कि इसके अंदर रिटेल का जो पोर्शन है वो सबसे छोटा है, ओनली टेन परसेंट का रिटेल पोर्शन रहने वाला है और फिफ्टीन परसेंट का एच नाइन पोर्शन रहेगा और seventy five percent Q I B के लिए रहेगा। रीज़न सिंपल है, कंपनी अभी भी आपको लॉस जो पेश करती हुई नजर आती है उसका एक बड़ा कारण है क्योंकि कंपनी मुनाफे में अभी जस्ट ही आई है, राइट। तो इसके कारण ही मैं आपको ये कह सकता हूँ कि कंपनी जो रिजर्वेशन है उसमें टेन परसेंट ही Q I B sorry ten percent ही रिटेलर्स के लिए रहता है और क्यू आई बीज़ के लिए सबसे बड़ा पोर्शन है सेवेंटी फाइव परसेंट का। उसमें से भी देखिए एंक का एलोकेशन सबसे बड़ा होता है। सो ये देखना है कि हाँ कितना बढ़िया ये कर पाता है। मेरे हिसाब से सबसे ज़रूरी बात यही है Hosana consumer या फिर Mama अर्थ कह लीजिए कि ये वैल्यूएशन सही लेके आए, अदरवाइज याद रखिएगा ये आईपीओ पिट भी सकता है। बट जो मैं सुन मेरे सुनने में आ रहा है, मेरा जो भी सोर्सेज से मुझे पता चला है वो यही है कि कंपनी वैल्यूएशन सही लेकर आएगी। कंपनी ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव लेके आएगी। देखिए एक बात साफ होती है कि कोई भी अपनी जो माल बेचना चाहेगा वो सबसे अच्छे दाम पर बेचना चाहेगा, लेकिन सबको पता है कि देखिए माल अगर अच्छे दाम पे बेचना है तो कम से कम उसका वो भाव होना चाहिए। आप उस बेसिस पे अगर बेचना चाह रहे हैं कि नहीं मैं तो इस पर कोई से भी आ, अंधाधुन प्राइस पे मैं बेचना चाहूँ एंड डेफिनेटली तो उसके बाद भी बायर्स आ जाए, ऐसा नहीं होता है, राइट। तो इसलिए अब कंपनी को भी पता है कि अगर उनको आईपीओ के अंदर पैसा लगाने के लिए लोग चाहिए तो उसके लिए कंपनी को भी थोड़ा सा झुकना पड़ेगा एंड डेफिनेटली सही वैल्यूएशंस पे लेकर आना पड़ेगा, अदरवाइज ये आईपीओ पिट जाएगा, भले वो Mama earth हो या फिर कोई बहुत बड़ी कंपनी हो। अगर वैल्यूएशन जस्टिफाइड नहीं है तो आज ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि निवेशक काफ़ी जागरूक है, पैसा नहीं लगाया जाता है, जो अपने आप में बिल्कुल सही है। तो let's see होता क्या है। अब बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट के ऊपर। तो टाटा टेक की ग्रे मार्केट टू फोर्टी रुपीज़ चल रही है, कोई मतलब खास उतार चढ़ाव आपको ग्रे मार्केट में देखने को नहीं मिल रहा है। अगला है मैत्रेया मेडिकेयर, ये दोस्तों एक N S E S M E issue है, फोर्टी टू रुपीज़ इसकी करंट ग्रे मार्केट चल रही है, एटी टू रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर से फर्स्ट नवंबर के बीच में ये इशू ओपन होगा, फिफ्टी वन परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट है। जो अब एक खास बात आपको मैं एस एम ईज़ के ऊपर कहने वाला था वो आपको बता देता हूँ। देखिए एस एम ईज़ के अंदर अब मैं आपको कहूँगा पैसा जो है वो बिल्कुल सोच समझ के लगाइए, because बाज़ार की आप दशा दिशा देख रहे हैं, राइट। मार्केट जिस तरीके से नीचे जा रहे हैं ये अपने आप में एक बहुत नेगेटिव साइन है। और जिस तरीके से दोस्तों जो ग्लोबल इकोनॉमिक टेंशन है वो बेसिकली बढ़ रही है, घट नहीं रही है। और दूसरी बात ये है कि इन्फ्लेशन भी जिस तरीके से बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और ये जो एक डर सा बना हुआ है कि एक और रेट हाइक हो जाएगी, याद रखिए इसका इम्पैक्ट आपको एस एम ईज़ की लिस्टिंग पर भी देखने को मिलेगा। तो मैं खास तौर पर उन, उन लोगों को कहूँगा जो सोचते हैं कि नहीं हम कोई से भी एस एम ई में पैसा लगाएंगे और वो बन जाएगा, भले उसकी ग्रे मार्केट दस परसेंट हो, पंद्रह परसेंट हो, बीस परसेंट हो। देखिए बहुत बार ग्रे मार्केट भी कुछ नहीं कर पाती है और जब लिस्टिंग होती है तो लोगों को बहुत बड़े घाटे हो जाते हैं। मैं किसी को डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन ये बात ध्यान रखिए, ये सच बात है। और डेफिनेटली जो कह रहा है कि हर एस एम ई में पैसा लगाइए वो बिल्कुल आपको झूठ कह रहा है, आपके पैसे चले जाएंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा सोच समझ के पैसा लगाइए। हाँ, अगर अच्छी कंपनी है तो वो डेफिनेटली आपको रिटर्न डिलीवर करके जाएगी, लेकिन अगर एक ख़राब कंपनी है उसकी ग्रे मार्केट आपको ऊपर दिख रही है, इन्फ्लेटेड दिख रही है, पता कैसे लगाए? पता सिंपल है, कंपनी को समझिए, कंपनी को पढ़िए, because पैसे खुद के हैं आपके, तो आपको खुद को समझना पड़ेगा पैसे लगाने से पहले कि कंपनी करती क्या है। आँख बंद करके अगर आप पैसा लगाएंगे तो ये बहुत बड़ा आपका गलत कदम होगा, मैं बेसिकली आपको ये कह सकता हूँ। तो ये खास इंपॉर्टेंट बात है, because बाज़ार के ऊपर भी आप नज़र रखिए, बाज़ार जिस तरीके से ट्रेड कर रहा है ये थोड़ा सा अभी नेगेटिव दिखता है। बाकी एक और नया S M E I P O है जिसका नाम है शांतला एफ एम सी जी, ये आज सत्ताईस अक्टूबर से थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में ओपन होगा। नाइन्टी वन रुपीज़ इसका करंट प्राइस है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है। पैरागॉन फाइन, ये भी एक N S E S M E issue है, ग्रे मार्केट पे ऑलमोस्ट पचपन परसेंट पे ग्रे मार्केट टिकी हुई है। ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर से थर्टी अक्टूबर के बीच में ओपन होगा। Fifty one point six six crore का I P O का साइज है, fifty five rupees current grey market है, यानी ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट है। ब्लू जेट हेल्थ केयर, ये नया main board I P O, grey market देखिए गिर चुकी है। रीज़न सिंपल है, और भी गिर सकती है, मैं तो आपको ये भी कह सकता हूँ क्यों, because बाजार गिरता हुआ नजर आ रहा है, उसका एक असर पड़ सकता है यहाँ पर। बट let's see होता क्या है, because आज इसके एंकर बुक निकल कर आएगी, अगर एंकर बुक में अच्छे नाम निकल के आते हैं तो हो सकता है ग्रे मार्केट बढ़ भी जाए। Let's see होता क्या है। अगला दोस्तों इशू आता है ऑन डोर कॉन्सेप्ट्स, ये एक एस एम ई इशू है और ये I P O open हुआ है आज से, ओपन रहेगा ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर तक।
फोर्टीन परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट है, थर्टी वन करोड़ का आईपीओ का साइज़ है। एंड ये आईपीओ अभी तो सत्ताईस अक्टूबर तक खुला हुआ है, बट अगेन इसमें भी मैं आपको कहूँगा सोच समझ के ही पैसा बेसिकली लगाइएगा। अगला दोस्तों इशू आता है I R M energy, most likely इसका अलॉटमेंट आ जाना चाहिए आज, बट अगर नहीं आता है आज इसका मतलब कंफर्म है कि कंपनी अपना आईपीओ सत्ताईस अक्टूबर को ही लेके आएगी। अभी तक डेबिट और डेबिट या फिर क्रेडिट का कोई मैसेज स्टार्ट नहीं हुआ है, क्योंकि अगर अलॉटमेंट आज आना भी होगा तो वो देर रात चालू होता है या फिर हो सकता है कि बजे तक चालू हो जाए। तो अगर आज कोई अलॉटमेंट के ऊपर अपडेट आएगा तो वो आपके साथ डेफिनेटली शेयर कर दिया जाएगा। राजगुरु कैस्टर डेरिवेटिव्स, ये एक N S C S M E issue है और क्लोज हो चुका है, दस परसेंट ऊपर, सॉरी दस रुपये ऊपर ग्रे मार्केट है, बीस परसेंट ऑलमोस्ट ग्रे मार्केट है। छब्बीस अक्टूबर को इस आईपीओ का अलॉटमेंट है। वुमन कार्ट आज इस आईपीओ का अलॉटमेंट है और ट्वेंटी सेवन अक्टूबर को इस आईपीओ की लिस्टिंग है। ट्वेंटी थ्री परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट चल रही है। अरविंदन कंपनी जब हम अब अगले दिन खुलेंगे यानी ट्वेंटी फिफ्थ को, उस दिन दोस्तों ये बाजार में लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। फोर्टी सिक्स परसेंट ऊपर करंट ग्रे मार्केट चल रही है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.